loksabha चुनाव के पहले चरण के मतदान हो चुके हैं, लेकिन अब भी तेरह सीटें ऐसी हैं जहां मतदान होना है। उनमें से एक सीट कोटा बूंदी loksabha सीट भी है। इस सीट पर मंगलवार देर रात सियासी घमासान उस वक्त तेज हो गया जब congress के loksabha प्रत्याशी prahlad gunjal अपने कार्यकर्ताओं के साथ SP ऑफिस के बाहर धरने पर बैठ गए। गुंजल ने पुलिस पर पक्षपातपूर्ण कार्रवाई करने का आरोप लगाया और कहा कि कोटा पुलिस लगातार निर्दोष कार्यकर्ताओं को जेल में डाल रही है। पुलिस की कार्रवाई के खिलाफ धरना देते हुए गुंजल ने रेंज की आईजी पर भी एजेंट की तरह काम करने का आरोप लगाया है। congress प्रत्याशी का कहना है कि उन्होंने इसकी शिकायत राजस्थान के डीजीपी और चुनाव आयोग से भी की है, लेकिन अब तक कोई सुनवाई नहीं हुई है। ऐसे में अब गुंजल का आरोप है कि मतदाताओं को धमकाया जाएगा तो लोकतंत्र जिंदा नहीं रहेगा, इसलिए वे अपने कार्यकर्ताओं के साथ SP ऑफिस के बाहर धरने पर बैठ गए और निर्दोष कार्यकर्ताओं को रिहा कराने तथा पुलिस द्वारा की जा रही कार्रवाई को रोकने की मांग कर रहे हैं। जानकारी के अनुसार prahlad gunjal आज पुलिस द्वारा की जा रही कार्रवाई के विरोध स्वरूप एक रैली भी निकालने जा रहे हैं, जो कोटा के घटोरगंज चौराहे से शुरू होगी और SP ऑफिस तक पहुंचेगी। हालांकि देर रात करीब ढाई बजे डीजी व SP के आश्वासन के बाद गुंजल ने अपना धरना खत्म कर दिया। आपको बता दें, इस loksabha सीट पर 26 अप्रैल को मतदान होना है। ऐसे में यहाँ सियासी हलचल बढ़ना लाजमी है। चुनाव आयोग की गाइडलाइन के मुताबिक आज शाम 6 बजे के बाद इस सीट पर चुनाव प्रचार नहीं किया जा सकेगा। ऐसी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए the Nagari news.